तो चलिए शुरू करते हैं आज का थर्ड टॉपिक हमारे आज की टॉपिक का नाम है जौच अब्राहम ग्रियर्जण इसके बारे में हम बढ़ते हैं सबसे करने आता है कि सच्चे अठों में हमें साहिते हैं लिखां डॉक्टर जॉर्ज इद्राहम ग्रियर्जण सच्चे अर्थों में हिंदी सहिते लिखने वाले अंगरीजी विद्वान जॉर्ज ग्रियर्जण लेकिन यह जो स्टेट्मेंट है कि सच्चे अर्थों में इन्हों हिंदी सहिते लिखा यह किस ने कहा यह स्टेट्मेंट है डॉक्टर किशोरी लान गुप्त गेमजार डॉक्टर किशोरी लान गुप्त ने कहा कि सच्चे अर्थों में हिंदी सहिते का प्रथम इतिहास जोके एक अंगरीजी विद्वान थी डॉक्टर किशोरी लान गुप्त ने इन्हीं की पुस्तव का अनुबाद किया जिसका नाम है हिंदी सहिते का प्रथम इतिहास आपको पेपर मेरी प्रश्चन आ सकता है कि हिंदी सहिते का प्रथम इतिहास किसने लिखा डॉक्टर किशोरी लान गुप्त में डॉक्टर किशोरी लान गुप्त के अनुसाल सच्चे अर्थमें हिंदी सहिते किसने लिखा जोर्च रावन गुप्त ने लिखा यह अनुवाद नुवंबर 1957 ने लिखा गया यह हिंदी प्रचारत पुस्तपाले है हिंदी प्रचारक पुस्तकाले यह वारनसी में है इनके द्वारा यह प्रकाशित हुआ यह है डॉक्टर किश्वर्यला गुरूप जीन का जो अनुवाद था हिंदी सहिते का प्रथम इतिहास वो नॉवंबर 1957 इस्वी में प्रकाशित हुआ कहां से हिंदी परचारत पुस्तकाले यह वारनसी से इस्वारा यह प्रकाशित हुआ अगर यह की एक्जाम में ऐसे आजाए कि सच्चे अर्थों में हिंदी सहिते का इतिहास किसमें लिखा ऑप्शन में आजाए अचारय रामचनर शुकर दो तिन ऑप्शन और आजाए तो एक्चन में सही आएगा अचारय रामचनर शुकर क्योंकि यह सिर्फ इनकी अनुसार था कि डाप्टर किश्वडाल गुप्त जी ने कहा कि सच्चे अर्थों में जौर्ज अबराहम ग्रियरसन ने दिखा लेकिन सही माइने में यह है जो हिंदी सहिते का इतिहास था यह है अचारय रामचनर शुकर जिगार लिखा दिखा द द्वान थे जौर्ज अब बात करते हैं इनकी पुस्तकी बात करते हैं इनकी रचना का नाम है द अ modern vernacular literature of northern थिलुस्ताम यह इनकी रचना का नाम है अग यह है रचना का परकाशित हुई कहां से परकाशित हुई यह है रचना द रोयल अश्याइटिक साइटिक साइटी अफ मंगोल जौर्ज अब्राहं ग्रेसन की रचना द अमादर्न वर्ना के लेटरेचर अफ नौर्डन थिलुस्ताम यहां से परकाशित हुई यहां से परकाशित हुई यहीड रख बंगाल इनके प्त्रिका थी प्त्रिका के एक विशेश अंख यहां परकाशित हुई इसका प्रकाशिन कब हुद इसका प्रकाशित हुआ सिक में आफिर ईटीमे इटीमे इटीमें विशाण उसके बाद 1889 में इस पुस्तर का प्रकाशन एक सब तंत्र इतिहास पुस्तर के रोप में हुआ कैसे हुआ या इस रचना का विशेशां के रोप में किस ससाइटी गवार प्रकाशन हुआ या इस ससाइटी गवार प्रकाशन विशेशां के रोप में किस रचना का हुआ इस तरह से आपको रचना सकते हैं इसके बाद बाद करते हैं इस रचना की विशेशन इसकी विशेष्टा हैं, पहली विशेष्टा है, यह एक अंगरेजी विद्वान थे, तो इन्हों ने अपने पुस्तक अंगरेजी भाषा में लिखी, यह पुस्तक अंगरेजी भाषा में लचित है, उसके बाद इसकी रचना में 952 कवियों के जीवन चरत्र का वर्ना है, 952 में से, 1886 कवी है जो, यह शिर सिंग सरोज, जो शिर सिंग सेंगर की रचना में शिर सिंग सरोज से लिए गए है, यह इन कहसे हैं कि इनके बारे में जानकारी हमें शिर सिंग सरोज से मिलती है, तो बाकी बचे, 66 एक जो की हिन्दी के कवी थे इनका वर्नग लता है, 66 नहीं कवी उनका वर्नग लता है, इनकी तीसरी निशेष्टा है कि इसमें कवियों, हिन्दी कवियों को हिस ठाम दिया गया है, अन्य भाषाई, अन्य भाषाओं के कवियों को इस ग्रंत को जगा नहीं देगी, सिर्फ हिंदी कवियों को भी जगा दी गई है उसके बाद अगली विशेष्टा है कि इसमें कव्यों का जो काल क्रम है कव्यों को किस प्रकार से इसमें रखा गया है तो इसमें कव्यों को रखने की जो प्रकेडिया है वह काल क्रम अनुसार रखा गया है जो उनका काल था जो उनका जलन था मिलिती उती उसे कीवी अमिस्तार इस गरंथ में कवियों का बर्ण किया गया है इससे पहले की जो रचनाई थी उसमें अकारादी जैसे कर्व के पहले साथ रख दिये लेकिन यह पहला ग्रंथ था जिसमें कर्वियों का बनन काल करम के नुसार रखाया है थैंक यू तो यह था आज का हमारा थर्ड टॉपिक जोज अग्राहम ग्रेयसन अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें थैंक यू